कोई सवाल नहीं है। ये गठबंधन के आपसी रजामंदी का प्रतीक है और आपसी रजामंदी में अगर फैसले अगर होते हैं, ये राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय लालू प्रसाद जी ने नीतीश कुमार जी के आग्रह पर इस सीट को उन्होंने छोड़ा है। यही तो गठबंधन धर्म का सबसे बड़ा प्रमाण है। शराबबंदी कानून एक अच्छी पहल है, सशक्त कानून है। 302 भी सशक्त कानून है, टूटते नहीं है क्या? अगर कानून टूट गए या टूट रहे हैं तो इसका यह मतलब नहीं कानून समाप्त कर देने चाहिए। अब कुछ दिख नहीं रहा था, शराबबंदी दिख रहा है। शराबबंदी पर वही लोग हमला कर रहे हैं जो लोग आदतन हैं, सब लोग नहीं कर रहे हैं।
bihar में दो सीटों पर उपचुनाव हो चुके हैं और अब कुढ़नी में चुनाव का ऐलान हो चुका है। प्रत्याशियों के भी नाम महागठबंधन की तरफ से ऐलान कर दिया गया है, लेकिन जिस विधायक की सदस्यता गई है वो RJD से थे और उनका कहना है कि जब मोकामा में चुनाव हुए तो वहाँ के कैंडिडेट की पत्नी को जो है टिकट दिया गया RJD की तरफ से और हमसे पूछा तक नहीं गया। बात करते हैं RJD के प्रवक्ता हैं हमारे साथ शक्ति सिंह यादव। Anil Sahani जो पूर्व विधायक हैं वो सवाल पूछ रहे हैं, कह रहे हैं कि हमसे पूछा तक नहीं गया।
निर्णय गठबंधन नेताओं के बीच में पूछने की बात कम्युनिकेट कर दिए गए थे। गठबंधन धर्म एक बड़ा धर्म है। हम निहित व्यक्तिगत स्वार्थ और एकाध चीज़ों के लिए कोई अलग से रार नहीं छेड़ते। जब हमारे साझे कार्यक्रम हैं, साझे कर्तव्य निहित हैं, कोई हमसे पूछेगा कि गोपालगंज राजद क्यों ले लिया, कोई पूछेगा कि क्यों जदयू ले लिया, ये हमारे गठबंधन का अंडरस्टैंडिंग है। हो सकता है कल दूसरा सीट हम मांग लें, ये सवाल नहीं होनी चाहिए। और मैंने शुरू में ही कहा था कि महागठबंधन चुनाव लड़ती है, घटक दल सिंबल देता है, लेकिन सब मिलकर के हम चुनाव लड़ते हैं। अलग से विचार होंगे, अलग कुछ और बड़े अवसर मिलेंगे। कोई राजनीति में कोई चीजें बहुत सारे हैं। लाल कृष्ण आडवाणी जी को अलग का रास्ता दिखा दिया तो क्या उनसे पूछा नहीं गया? मुरली मनोहर जोशी जी को अलग कर दिया तो क्या उनसे पूछा नहीं गया? बहुत से टिकट भाजपा में कट गए, पूछे नहीं गए। बहुत से टिकट जदयू और कांग्रेस में कट गए, पूछे नहीं गए। ये कोई सवाल नहीं है। ये गठबंधन के आपसी रजामंदी का प्रतीक है और आपसी रजामंदी में अगर फैसले अगर होते हैं, ये राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय लालू प्रसाद जी ने नीतीश कुमार जी के आग्रह पर इस सीट को उन्होंने छोड़ा है। यही तो गठबंधन धर्म का सबसे बड़ा प्रमाण है। हम चीजें परित्याग भी करते हैं, आपसी एकता को और सशक्त और मजबूत करने की दिशा में एक मैसेज जो राज्य के अंदर जाना चाहिए जनता के बीच में, वो साफ साफ दिख रहा है।
और हमारे जो रहे हैं उनके प्रति आदर का भाव है, उचित समय पर उचित उनको सम्मान भी मिलेगा। ये चीज अंतिम नहीं है, मिला था तब लोग जीत के आए थे, फिर अवसर मिलेंगे, अवसर का इंतजार करना चाहिए सब लोगों को।
bihar में शराबबंदी है, जीतन राम मांझी पहले भी सवाल उठाते रहे हैं और अब भी सवाल उठा रहे हैं। और अब कांग्रेस के भी नेता ये कह रहे हैं कि अधिकारी जब तक सही नहीं होंगे तब तक bihar में शराबबंदी लागू नहीं होगी। इतना ही नहीं, ये भी कह रहे हैं कि रेवेन्यू जो है bihar के घाटे में जा रहा है।
देखिए, राजस्व के घाटे तक का जहां सवाल है, जन स्वास्थ्य और जन सरकार से बड़ा हमारा राज्य का खजाना नहीं है। समाज स्वस्थ हो, उत्तम हो, और गांधी जी के सिद्धांतों को स्वीकार कर गांधी जी ने स्वयं कहा था, अगर एक दिन का तानाशाह मुझे बना दिया जाए तो मैं देश भर में शराबबंदी लागू कर दूंगा। तो राज्य के अंदर में शराबबंदी कानून लागू हुए, तीन सौ दो लगा हुआ नहीं क्या? देश के अंदर में कानून बना हुआ है कि नहीं? तीन सौ उनासी।
तो इसका मतलब नीतीश कुमार अगर पीएम बन जाएंगे तो बंद कर देंगे सब जगह।
आप सुन तो लीजिए, आप सुन लीजिए बात, पूरी बात सुन लीजिए ना, समझने की कोशिश करिए। शराबबंदी कानून एक अच्छी पहल है, सशक्त कानून है। तीन सौ दो भी सशक्त कानून है, टूटते नहीं है क्या? अगर कानून टूट गए या टूट रहे हैं तो इसका यह मतलब नहीं कानून समाप्त कर देनी चाहिए। और जो लोग ये कह रहे हैं आदतन, अब जिनकी जिज्ञासा, जिनकी ललक उससे जुड़ा हुआ है तो उनका स्वाभाविक प्रकटीकरण है, उस पर मेरी प्रतिक्रिया नहीं हो सकती है। यत्र तत्र यत्र तत्र जाकर के भी अपने चीजों की आपूर्ति कर लेते हैं।
भाजपा के ना ना भाजपा के मंत्री इस बात को कह रहे हैं, केंद्रीय मंत्री कह रहे हैं इस बात को कि अगर नहीं संभल रहा है तो छोड़ दे। आरसीपी सिंह जो नीतीश कुमार के साथ रहे वो कह रहे हैं कि जिद पर है बंदी।
आरसीपी सिन्हा जो नीतीश कुमार जी से प्रादुर्भाव जिनका जन्म हुआ, जो राजनीतिक कार्यकर्ता नहीं थे, एक अधिकारी थे, अधिकारी को आदरणीय नीतीश कुमार जी ने राज्यसभा से लेकर करके मंत्री तक बनवा दिया। अब ऐसे लोग क्या, उस समय ज्ञान नहीं फूटा था क्या? शराबबंदी पर प्रवचन देते थे तब। अब कुछ दिख नहीं रहा था, शराबबंदी दिख रहा है। शराबबंदी पर वही लोग हमला कर रहे हैं जो लोग आदतन हैं, सब लोग नहीं कर रहे हैं। रेवेन्यू का लॉस इस बात का परिचायक नहीं है। रेवेन्यू का को अगर हम तिलांजलि दिया है तो जन सवालों पर दिया है, जन स्वास्थ्य की चिंता करके दिया है। इसका एक मूल्यांकन होगा, एक बड़ा सवाल। लेकिन शराबबंदी एक सशक्त कानून है। कानून टूटना कानून को ख़त्म करने का सवाल नहीं होता। कानून टूटते हैं तो आप सख्त करने की ज़रूरत है। और हम तो भारतीय जनता पार्टी की उन चीज़ों को बार बार याद कराते हैं कि भाजपा जब से आई थी शराबबंदी कानून को कहीं ना कहीं टूटा था, अब धीरे धीरे सशक्त होते जा रहा है, मजबूत होगा।
सवाल ये है कि आपके सहयोगी इस बात को कह रहे हैं, कांग्रेस इस बात को कह रही है।
अरे कांग्रेस बोल रही है कि रेवेन्यू का सवाल है, तो उसके लिए हम तो कहा ना कुछ लोग जो आदतन हैं वो स्वाभाविक प्रकटीकरण देते रहते हैं, तो उनकी बातों को आप उसको गठबंधन का बात नहीं मान लेनी चाहिए, वह उनका निजी राय होगा।
चलिए, तो हमारे साथ RJD के प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव थे। इन्होंने Anil Sahani के बातों का भी जवाब दे दिया है और कांग्रेस के नेताओं को भी इन्होंने साफ तौर पर जवाब दिया है। अब देखना है कि आगे क्या कुछ होता है। News4Nation के साथ नमस्कार।